मित्रो आओ आज रात हवेली पर क्योंकि आने वाली UPSC प्रेलियम और मेन परिक्षा के लिए इकनोमी के अलग-अलग अपडेट्स इंक्लोडिंग लेटेस्ट बजेट, लेटेस्ट इकनोमिक सर्वे वॉल्यूम वॉल्यूम टू वो सब हम लोग देख रहे हैं रूनाल्स वीन 21 सिरीज ओफ लाइव लेक्चर्स चार लेक्चर अभी तक हो चुके हैं जिसमें हमने ये इकनोमिक सर्वे का जिस्ट देख लिया मोनेटरी पॉलिची अपडेट्स, बेंकिंग, एनबी, एपसी, शेर मार्केट में क्या-क्या डेवलप्मेंट हुए, बजेट और सर्वे में क्या बुला गया उसी सिरीज को आगे बढ़ाते हुए आज रात 9 बजे इंशॉरंस, पेंशन, फाइनाशल इंक्लूजन के बारे में क्या-क्या नए अपडेट्स हैं हम देखेंगे खास करके, खास तोर से ये LIC का डिसिन्वेस्टमेंट करने के लिए IPO लाएंगे ये मुद्दा क्या है इंशॉरंस सेक्टर में फॉरें डारेक इंवेस्टमेंट लिमिट को बढ़ाया गया तो उससे क्या फाइदे नुकसान हो सकते हैं फिर ये EPFO और उसमें आत्म निर्बर, बारत रोजगार योजना क्या है स्टेंड अप इंडिया स्कीम में नए बजेट में क्या अपडेट्स किये गए इकनामिक सर्वे का सब क्या अबजर्वेशन है वगेरा वगेरा इसका हैंड आउट मैं अपनी वेबसाइट मुनाल.org डाउनलोड पे आज शाम 7 बजे तक में अपलोड कर दूँगा और इसका लाइव लेक्चर रात 9 बजे अन एकेडमी के लाइव प्लैटफॉर्म पे होने वाला है उसका रजिस्टेशन लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा फ्री अनलोग कोड यूज करें मुनाल.org अभी मेन मुद्दे पे आते हैं कि 6 अप्रेल मंगलवार के इंडियन एक्स्प्रेस में मुझे काम की चीज़े क्या लगी एथिक्स और गवर्ननस के साथ जुड़े कुछ समाचार में वो महराष्टा होम मिनिस्टर पर फॉर्मर मुंबई पुलिस कमिशनर ने आरोप लगया था कि हर महीने 100 करोड की हफ्ता वसुली करने का टारगेट दिया है और मुकेशंबानी के गर के सामने फिर उसके खास आदमी ने बॉम वाली कार रखवाई थी वगयरा बॉम्बे आई कोट ने CBI को कहा आप प्रिलिमनरी इंक्वाईरी कीजिए और ये उसके चलते ये महराष्टा होम मिनिस्टर ने रिजाइन किया है फिर ये एथिक्स के स्टरी गवर्ननस वगयरा में वाई आईएस उसके अलग-अलग जवाब हमने दो दिन पहले भी पड़े थे एक और मुद्दाज मिलता है ओडिशा में केंदर पाड़ा डिस्टिक में कुछ सातांठ अलग-अलग गाउं थे प्राब्लम ये आ रही है कि कोस्टल इंटूजन, कोस्टल इरोजन, सब समंदर की रेती, समंदर का पानी, जमिन की ओर आ रहा है कि इनको जमिन देंगे और देड लाग रुपे दिये जाएंगे और उस योजना में, बीजू पकागर योजना में इनके मकान बनवाएं जाएंगे बग्यरा तो rehabilitation of the displaced persons, dam बगेरा बनता है, highway बगेरा बनता है, तो लोग विस्तापित होते हैं, उनका तो होता ही है साथी साथ हैसे सब सीन में भी district magistrate, IS officer की भूमिका रहती है तो ये why IS के अलग-अलग मुद्दे आप जोडते जाएं, जोडते जाएं, ultimately you will have a good answer ready for your interview की क्यों आपको IS बनना है आगे बड़े तो internal security के साथ जुड़े वे कुछ मुद्दे, national security act, NSA उसमें सब government को power मिलता है कि बीना trial के किसी को arrest किया जा सके ताकि वो कोई नया illegal काम न कर सके तो ये Indian Express ने लंबी सी investigation करके पाया कि उतर प्रदेश में बहुत सारे लोगों को NSA में गिरपतार किया गया है और जादातर केस में गव हत्या हो रही थी ऐसे आरोप में गिरपतार किया है और कई केस में अलाबाद High Court ने उन लोगों को बाद में छोड़ दिया और district magistrates को फटकार लगाई कि आपने बिना खुद से जांच किये देखे मिकेनिकली जो भी पुलिस ने ओर्डर किया आपने उसी साब से ये सब अरेस्ट करवाई है जो सही नहीं हुआ है और कुछ ऐसे केस में असल में काउ स्लोटर ना हुआ हो लेकिन पॉलिटिकल या बिजनस राइवल्री के चलते किसी की चुगली की जाए प्रोपर्टी डिस्प्यूट जलसी इर्शा बावना से रिष्टेदारों द्वारा पलोसियों द्वारा चुगली की जाए और लोगों को ऐसे केस में फिट किया जाता है इंटर्नल सिक्यरिटी का बड़ा मुद्धा लेफ्ट विंग एक्स्टिमिजम वाम पंथी उग्रवाद ये नकसलवाद माववाद वगेरा इस पर इंडियन एक्स्प्रेस ने बड़ी सी आज एक्स्प्रेंट सीरीज बनाई है कुल मिला कर जिष्ट ये है कि अगर आप सोचते हैं कि सिर्फ CRPF कोब्रा कमांडो अकेले से ही माववादियों से उसको साफ कर पाएंगे वो मुश्किल है क्योंकि उसमें लोकल पॉलिस की बुमी का बहुत एहम होती है क्योंकि लोकल पॉलिस के पास ही वो जो भी स्थानिक बाशाएं हैं लोकल इंटेलिजन्स नेटवर्क, जियोग्रफी, टॉपोग्रफी वो सब होता है और उसी के चलते जिन स्टेट गवर्मेंट ने अपने अलग से कमांडो यूनिट तयार किये जैसे आंद्र में ग्रेहाउंड्स, महराष्ट में C-64, जार्खन में जार्खन जैगवार, वेस्ट बेंगाल में स्टाको तो वो ऐसा तो नहीं हुआ कि मावादियों को कंप्लीटली जीरो साफ कर दिया लेकिन काफी हद से पहले से जादा उनको कंट्रोल में कर दिया है कि वाइलन्स वहाँ पर कम हो रहा है, बहुत कम जीलो के अंदर उनकी प्रेजन्स बची है वगेरा हाला कि 36 गड़ में ये सब देखने को नहीं मिलता, क्यूंकि एक जमाने में वहाँ पर स्थानिक लोगों कोई वो हथियार दे के तुम खुद से ही लड़ ले ना इन से, मतलब जो विजिलांटीजम, कानून आप खुद ही आथ में लेलो, जिसको का गया सालवा जुदूम कमांडो यूनिट तैक करना चाहिए, कुछ कोशिश हुई ऐसी DRG कमांडो यूनिट, लेकिन वो अभी नया है, बाकी राज्यों के कमांडो यूनिट के सामने उसको experience कम है, training कम है, operational freedom कम है वगयरा, जिसके चलते ये सब गटना है, जिसमें 22 जवान शहीद हुए, तो ये सब पड़े तो page 2, 3, कुछ काम का नहीं, page 4 भी कुछ काम का नहीं, page 5, महराष्टर सरकार सोच रही थी कि शनी रवी को रखते हैं न lockdown, तो केंदर सरकार ने कहा, weekend lockdown से कुछ नहीं होता, सही से कुछ strategy बनाई है, page 6, columns left side के दो-दो paragraph के छोटे column में, वही सब second wave of corona की बाद, उसके क्या हम रुखताम के लिए कर सकते हैं, excel फाइल में बहुत सारे मुद्दे दियें, आराम से 250 words हो जाते हैं, आगे बड़ो, उसी तरह ये 36 गड़ में, माउइस्ट अटेक के बारे में, वो हमने देख लिया, तीसरा, Donald Trump का Easter message और उसकी सब कटाक सटायर काम की नहीं, बड़े column में, निलकांत मिश्रा की बारत में, bond market अच्छे से develop नहीं हुआ है, जिसके लिए, जिसके चलते government और corporate कंपनियों को पैसा बोरो करना महगा होता है, वगेरा, उसके जो जानने लाइक मुद्दे थे हम पहल फिर दूसरी column की ये जो corona की second wave है, उसमें भी silver lining है कि पहले से लोग कम मर रहें, वगेरा, ठीक है, आगे बड़ो, page 7, page 7 column में, सी राजा मोहन, international relation में, आज उन्होंने लिखा है, NATO के बारे में, that is, North Atlantic Treaty Organization, headquarter Belgium के Brussels में, अमेरिका और कुछ European देशों के साथ मिलके ये military organization, alliance बनाया गया, और इदनलीस का उद्देश था कि second world war के बाद, जो Soviet USSR, उसका domination, उसको थोड़ा control में रखा जाए, cold war में, शीतियुद में सब उनकी भूमिका थी, हाला कि USSR के collapse के बाद, अब वो दूसरे security के काम देखते हैं, अफगानिस्तान, इराक, लिबिया, फिर ये, कोसोवो, सर्विया वगेरा जगप है, तो यहां कॉलम में सब बात ये है कि बारत सरकार, quad group के साथ engage करती है, शांगाई cooperation organization के साथ engage करती है, तो ये सब देखते हुए हमने NATO के साथ भी engage करना चाहिए, हाला कि बारत को उसका सद से बनाने में कोई बहुत रूची नहीं रखते, लेकिन कुछ मुद्दों पर आप सी से हमती बन सकती है, common ground against terrorism, पाकिस्तान, चाइना, it is possible, और वैसे भी USSR के पतन के बाद NATO ये जो लिबिया, इराक, अफगानिस्तान में शांती के काम देख रहा है, तो बारत भी वहां पर अपने जो भी strategic economic interest है, या कुछ नहीं तो अपने civilians को वहां से rescue करके लाते वक्त इनके साथ coordination में हमको मदद मिल सकती, तीसरा मुद्दा, भारत, अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस वगरा के साथ military exercise तो करता ही है, और ये सब NATO के साथ जुड़े ही है, तो फिर हमको NATO के साथ बात करने में मतलब कोई अधराद नहीं होना चाहिए, चौथा, रशिया और चीन आजकल आपस में बहुत meeting कर रहे हैं, क्योंकि अमेरिका और यूरोप ने इनके खिलाब sanctions प्रतिबंद लगाए हैं, जिसके कारण हमने आगे पड़े थे, रशिया में opposition leader को जहर देने की कोशिश और चीन में वो मुसलमानों के साथ अत्याचार हो रहे हैं, वगेरा के जलते अमेरिका यूरोप ने जो प्रतिबंद लगाएं, तो अगर रशिया चीन दोस्ती कर रहे हैं, तो हमने भी counterbalance के लिए NATO के साथ कुछ दोस्ती बढ़ानी चाहिए, लेकिन इतने वर्षों में हम कर नहीं पाए, क्योंकि आजादी के बाद बारत के सब policy makers वो यूरोप को शक की निगास से देखते थे, कि इनके साथ और दोस्ती करेंगे तो वापस इस्ट इंडिया कंपनी जैसा हमारे साथ ये colonization कर देंगे, और उस जमाने में वो non-alignment movement यानि नाम की भी पीपोड़ी ब कुछ हैं कोचिंग वाले जो दो-दो 5-5 गंटे वो ही पढ़ाते रहते हैं क्योंकि उनको अपना content update नहीं करना, तो उसमें आपने आशिक नहीं बनना है, आपने exam के हिसाब से थोड़ा-थोड़ा तयार करके आगे बढ़ो भाई, आज की तारिक में नाम is not even worth maybe 20 minutes of reading, उससे अलग-अलग अपनी priority होती है, उस हिसाब से हमने उनके साथ दोस्ती करनी चाहिए, जैसे वो वाइजग्राड फॉर जिसमें Czech Republic, Hungary, Poland, Slovakia है, Nordic Region जिसमें Denmark, Norway, Sweden, Finland, Iceland है, तो उनकी अपनी priority सब अलग चलती है, France और Germany, उनका अलग से कुछ alliance और वो European Union के बाकी देशों के साथ, उनकी अपनी चलती है कि क्या migrants के साथ होना चाहिए, क्या feasible deficit होनी चाहिए, European Union की वगेरा, and lastly, European Union खुद अलग और Britain उनसे अलग हो गया Brexit के बाद, तो उन दोनों की अपनी priority अलग है, तो ये सब देखते हुए, उन सब के साथ अलग-अलग हमने engage करना चाहिए, और वो सारे द निबंध और इंटर्व्यू में ये सब लिख और बोल सकते हैं, उसके बाद दूसरी कॉलम है, पाकिस्तान ने जो शुगर और कॉटन इंपोर्ट करने में पहले काहा, फिर नाव, यूटन ले लिया, उस पर कॉलम लेकिन कॉलम पल के नया जानने को कुछ नहीं, वही सब पूरानी बात इंदिरा गांधी और 1972 में ये हुआ था शिंबला अग्रिमेंट वगेरा वगेरा आगे बढ़ो, तीसरा कॉलम है, बीजेपी लीडर विने सहस्त्रबुद्धे, कुल मिलाकर वही बात की प्रताब बानु महता, सरकार के खिलाब लिखते हैं, और फिर युनि मावादियों के बारे में जो मैंने आपको बता है, समरी मैंने एक्सल फाइल में डाल दिया, देख लो आराम से, फिर दूसरी बड़ी एक्स्प्रेंट सीरीज है, साओधी ने क्यों ओईल शिप्मेंट का प्राइस बढ़ा बही है, ये सब बाल बाल कॉमेंटरी काम की नही मेंस पेपर टू, वहाँ पर पॉलिटी में, कंपेरिंग कंस्टिटूशन्स, तो रशियन कंस्टिटूशन में नए अमेंडमेंट्स, समवेदानिक संशोधन, पुटिन ने ये प्रपोस किया है कि मुझे दो और बार कारेकाल मिले ताकि 2036 तक मैं ही यहाँ का लीडर बना रहा हूँ, दूसरा आंतराष्टिय जो भी नियम कानून समझोते होंगे, उसके सामने रशियन कानून सर्वो परी होगा, तो मतलब क्लाइमेट चेंज के नाम पे कुछ बोल दिया, या या वीपक्स के लीडर को जैर दिया और तुमें इंटरनेशनल सेंक्चन लखाओगे और उसी तरह ये रशिया और वहाँ पर ओर्थोडॉक्स चर्च परंपरावादी वो क्रिस्ति समुद्धा है, वो पॉलिटिक्स में भातवर रखता है, तो बिलीफ इन गॉड विल बी अवर कोर वैल्यू और उसी साब से सेम सेक्स मेरिजिस, ये सब समलेंगिक शादिया वो यूरोपियन उनियन बोल सकता है कि फ्रीडम जोन है LGBT के लिए, लेकिन वो सब इधर नहीं चलेगा, ये रशिया है, तो रशिया के बारे में सीधा प्रशन न भी पूछे जाए, लेकिन ये अभी अपनी आज़ादी को 75 तो मतलब हमें क्या गर्व है बारतिय होने पर य या हमारे Constitution की क्या विशेशताएं हैं, तो अपना इच्छा दिखाने के लिए सामने आप उसको contrast करना होगा, कि देखे वहाँ पर ये सब चीज़े हैं, on the other hand, we are doing the matters in this manner, secularism देख लो, homosexuality के बारे में Supreme Court के judgment देख लो, supremacy of Indian law वो बराबर है, लेकिन साथ ही साथ climate change के बारे में, Women Empowerment के बारे में, अगर कोई international norms होते हैं तो उसको भी हम बारत में लागू करते हैं वगेरा वगेरा, फिर places in news में, tropical, cyclone, Saroja, Indonesia और East Timor में तबाही मचा रहा है, फिर एक शीत लक्ष नदी है, बांगला देश में जहां पर एक boat पानी में डूब गई, पानी का ही नाम लिया तो याद करो कल या परसो हमने देखा था, उत्राखंड में forest fire बढ़ रहे हैं, तो Indian Air Force हेलिकॉप्टर से पानी डाल रहा है, जिसके लिए वो बांबी bucket इस्तेमाल कर रहे हैं, वो मतलब ऐसा बड़ा सा plastic material से बनी कोई थेली जिससे पानी बढ़ेंगे हेलिकॉप्टर में औ अब फिर उसको जहां आग लगी है डाला जाएगा, अमेरिका और तालिबान की शांती मंत्रणा की ball by ball commentary काम की नहीं, इस्राइल के प्राइम मिनिस्टर पर corruption cases चल रहे हैं, judgment आने दो, जॉर्डन में सत्ता पलट की कोशिश, के बारे में सब James Bond टाइप की चीज़े काम की नह केर ये सब तो कुछ काम का नहीं, लेकिन मुझे सबसे दिल्चस्प चीज़ तो ये लगी, कि नेपाल जहां पर खुद प्रचंड दमाल जा रही है, constitution and political crisis, वो लोगों ने statement दिया है, we are deeply concerned about Myanmar, मलब जैसे डाइरेक्टर राम गोपाल वर्मा ये कह कि विक्रम बढ़ की movie नही case register नहीं किया जाएगा, अब उसकी deadline खतम हो रही थी वो suspension period, तो अब ये जो नया ordinance आया लेकिन उसमें नहीं लिखाए कि वार extend कर रहे है, so in other words, IBC suspension no longer extended, मतलब जिसने business loan लिया होगा, वापस नहीं कर रहा है, तो उसमें ये case में कारवाई आगे हो सकती है, अला कि पिछले सा pre-packs for MSME, pre-packs का मतलब क्या होता है, सामाने रूप से insolvency bankruptcy code की प्रक्रिया ये होती है, bank NBFC वाले complain करेंगे, national company law tribunal में कि लोन वापस नहीं आ रहा है, और फिर एक insolvency professional new किया जाएगा, जो कि लोन restructuring के लिए कुछ resolution plan बनाएगा, कि ये loan interest rate इतना कम करें, लोन का tenure और अ इसी public निलामी न की जाए, क्योंकि उसमें time जादा लगता है, कुछ बार अच्छा पैसा नहीं मिलता, और फालतु में बहुत सारी newspaper, media, limelight के चलते, business भी disrupt हो जाता है, तो pre-pack agreement मनलब पहले से कुछ लिखके रखाओ, कि अगर X situation happens, then Y person will invest in our company for Z crore rupees, और वो सब परदे के पी solvency bankruptcy code में proceed करना चाहते हो, तो ये pre-pack mechanism में क्या हो सकता है, कि कोई एक दूसरा investor, महां लिजे टाटा विश्तारा, वो कहे कि मुझे भी ये सब aviation में दिल्चस भी है, तो मैं ये company के कुछ shares खरीद के पैसा invest करता हूँ, और आपका loan की सब चीज़ां में ऐसे कुछ settle कर देंग और मीडिया में बहुत ताम जाम ना किया जाए, जिसके चलते business disrupt हो जाए, वगेरा, एक बात, अब कुछ बार ये भी हो सकता है, कि टाटा विस्तारा jet airways में इस तरह पैसा invest करने की बात करे, जिसके चलते bank NBFC का पैसा माली जे 100 करोड की रकम और recover हो जाता हो, लेकिन company के ज operational creditors होते हैं, operational creditors मतलब OC, जैसे ये jet airways वो भी अब हवाईजाद में जो भी खाना मिलता है हवा में, तो उसका जो भी bread butter supply करने वाले जो supplier होंगे, या उसका जो भी seat cover cushion बनाया होगा, वो सब company वाले, उनका बकाया पैसा बाकी हो, तो उन सब कोम कहते है, operational creditors, हाँ तो टाटा विस्तार की मालीजे, ऐसी deal के बाद, operational creditors का पैसा फिर भी बकाया रहता हो, 100 करोड में वो खतम नहीं होता हो, तो फिर Swiss challenge की जाएगी, Swiss challenge क्या होता है, उसमें फिर open bidding process की बाकी सब कम्पनियों को भी बोला जाये, जैसे indigo, spice jet वगेरा, are you interested, वो अगर मोठी रकम आफर करें, तो टाटा विस्तार को हटा के, उसका jet airways के साथ कुछ partnership करवाया जाए, तो ये सब कुछ नए reforms की बात चल रही है, ये सब banking से आगे बड़े तो budget taxation, American President Joe Biden का ये कहना है, कि कम्पनियों पर कम से कम 28% corporation tax लगाया जाए, और दीरे दीरे उसको कुछ बढ़ाने का भी शायद वो होगा, कई बार ये होता है मित्रों की, कुछ देश, multinational companies को attract करने के लिए उनको tax में छूट देते हो, जिसके चलते वो companies आमेरिका से shift करके, Cayman Island में, Mauritius में, कहीं पर अपना headquarters दिखा दे, Singapur में चले जाए, and as a result फिर उन छोटे देशों की ये competition और सस्तेपन के चलते, बड Mobilize the financial resources और उससे गरिब कलियान की सब योदना चल सके वगएरा, कैर अभी इसने लिखा है तो हो सकता है इसके नए कुछ column वगएरा आएंगे, तो इसे और हम बारी किसे समझेंगे, बड़ी कंपनियों का ही नाम लिया है तो LG Electronics ने तै किया है कि हमारा mobile का दंदा ठीक से नह चल रहा वो पूरी चीज़ी बंद कर देंगे, हमको जो आता है वो करेंगे ये टीवी, फ्रीज, वाशिंग मशीन वगएरा बनाने की चीज़, खेर तो अच्छा decision है, इसमें से आपने भी सबक लेना है, अगर आपको एक particular exam के लिए तैयरी कर रहे हैं, कर रहे हैं, तीन सा या अपने गर में बैठा रहना है, या कुछ और भी नौकरी दंदा करना है भई, तो आइधर यो बी serious, and clear the exam, or you do something else, ये LG ने decision लिया, लेकिन तब तक उसको साड़े 4 बिलियन डॉलर का नुकसान हो चुका था, इसके लावा सब स्टार्ट अप, बिजनस, GK की बाते, प्रित्वी टीम के कोच है, रिकी पॉंटिंग, और उन्होंने उस टीम के ये बैटिंग ओपनर प्रित्वी शौक को कुछ कहा, कि तुमारे रन कम हो रहे हैं, तुम जरा net practice ज्यादा करो, लेकिन ये शौक कुछ ऐसा बोल रहा है कि मैं net practice भी नहीं करूंगा, और मैं बैट कुछ हो नहीं सकता, आपके द्वारा सिर्फ कोचिंग क्लास का कल्यान हो सकता है, क्यूकि उनकी रोजी रोटी ऐसे सब बाबुशोनों से ही चलती है बैई, तो ये था मंगलवार का न्यूस्पेपर, और बाकी आओ आज रात हवेली पर, जहां मुरुनाल्स विन 21, इकनाम अपडेट लेक्चर सिरीज में, अम लोग ये पेंचन, इंशॉरंस, फाइनाचल इंक्लूजन वगेरा के क्या नए योजना, बजेट, इकनामिक सर्वे अनॉस्मेंट, एफडियाई वगेरा मुद्दे देखेंगे